Mukesh Khanna के एक वीडियो ने इंटरनेट पर तहलका मचा दिया हुआ है, जिसमें उन्होंने Ranveer Singh को फिल्म में Shaktimaan के रोल में कास्ट किए जाने की अफवाहों के बारे में बात की थी। उन्होंने इस वीडियो में रणवीर को काफी अपशब्द बोला है और उनकी बनी बनाई इमेज की किरकिरी कर डाली है। लेकिन Mukesh Khanna इस बात से नाखुश हैं। उन्होंने वीडियो बनाकर अपनी आपत्ति जताई थी। हालांकि बाद में उन्होंने इस वीडियो को डिलीट ही कर दिया है। जी हाँ, ना तो यूट्यूब पर और ना ही इंस्टाग्राम पर कहीं भी Mukesh Khanna का वो वीडियो नहीं दिखाई दे रहा है जिसमें वो Ranveer Singh पर जमकर बरसे थे। Mukesh Khanna ने इंस्टाग्राम पर Shaktimaan को लेकर चल रही न्यूज पर अपना गुस्सा शेयर करते हुए लिखा था कि सोशल मीडिया महीनों से इस अफवाह से भरा पड़ा है कि Ranveer Singh Shaktimaan बनेंगे। उन्होंने दावा किया कि इन खबरों से हर कोई नाराज था। दरअसल डिलीट किए गए इस वीडियो में Mukesh Khanna ने Ranveer Singh से न्यूड फोटोशूट का जिक्र किया था और उसे बचकाना बताया था। कहा था कि ऐसा शख्स Shaktimaan के रोल के लिए सही नहीं। साथ ही कहा कि Ranveer Singh कभी भी इस किरदार को एक आकार नहीं दे सकते हैं। अगर उन्हें अपनी बॉडी को ही एक्सपोज करना है तो ऐसे रोल की तलाश करनी चाहिए जहां न्यूडिटी दिखाई जा सके। अब ऐसे में अब लोगों के बीच ये बातें शुरू हो गई हैं कि Mukesh Khanna को अपनी बोली हुई बातों का पछतावा हो गया है, जिस वजह से उन्होंने ये पोस्ट और वीडियो सोशल मीडिया से डिलीट कर दी है। तो वहीं कई लोगों का मानना है कि Mukesh Khanna ने इसे रिमूव करके Ranveer Singh ने इनडायरेक्टली अपनी बदतमीजी के लिए माफी मांग ली है। हालांकि अंदर की बात क्या है इसको लेकर अभी तक कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन जैसे ही आएगी हम आपको बता देंगे। बता दें कि ये सुपरहिट फिल्म के लिए कास्टिंग को लेकर लंबे टाइम से खबर आ रही है। हालांकि अभी तक इसको लेकर कोई भी ऑफिशियल न्यूज सामने नहीं आई है और कंफर्म किया जा रहा है कि एक्टर 2025 से इस मूवी की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। बताते चलें कि according to media reports Basil ने स्क्रिप्ट तैयार कर ली है और ये एक्शन से ज्यादा इमोशनल फिल्म होने वाली है। हालांकि Ranveer Singh फिल्म में सुपर हीरो होंगे जो उड़ेंगे भी। वेल, आपके इस पर क्या व्यूज है मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं and for more updates do follow our page.